में मसकार वन इंडिया में आपका सुपागत है मैं हूँ वजय इंडियन प्रेमियर लीग सीजन 14 अभी हाल ही में स्थागित किया गया है हारत में बढ़ते कुरोना वाइरस के मामलों के बीच इस टूर्नमेंट को बीच में ही स्थागित करना पड़ा आईपियल को दुनिया की बेस टीट्मेंटी लीग का दरजा प्राप्त है पूरी दुनिया की खिलाडी आईपियल में अपना हूनर दिखाने को बेताब रहते हैं वैसे आईपियल की ही तरह पूरी दुनिया में तरह तरह के लीग्स खेले जाते हैं लेकिन तमाम लीग्स होने के बावजूद आईपियल और पाकिस्तान में खेली जाने पाकिस्तान सूपर लीग के अक्सर तुल्ना होती रहती है। कई क्रिकेटरों ने आईपियल और पाकिस्तान की हैं लेकिन अब इंग्लेंड के तेज़ गिनबास ताइमल मिल्स जो की आईपियल और पाकिस्तान दोनों ही लीग में खेल चूके हैं। प्रिकार नहीं कर सकता है। मैंने इसे देखा है और मैदान के अंदर और बाहर इसका अनुभव भी उठाया। PSL में मैं चार सालों तक खेला। पिछले साल मैंने पूरा सीजन खेला था जो कि पाकिस्तान में था। और वहां क्राउड काफी जबरदस्त था। पाकिस्तान में स्टेडियम इंडिया जितने ही बड़े हैं। सारे टिकेट बिग जाते हैं। और लोगों के अंदर काफी जोश और जज़बा देखने को मिलता है। मैदान में एक ओवरसीज फास्ट बोलर के लिए पीएसल थोड़ा मुश्किल है। क्योंकि पाकिस्तान में कई सारे तेजगेंदबास हैं। गेम का बैलन्स वहां पर अलग है। इंगलेंड के तेजगेंदबास ने आगे आईपियल की तारीफ करते हुए कहा आईपियल का स्टेंडर काफी हुचा है। सभी देश आईपियल के लिए उपलब दरहते हैं। यहां पर पैसा भी है। जिस तरह का माहौल यहां पर है उस वजह से यह काफी सफल लीग है। यहां पर केवल बेस्ट प्लेयर ही रह सकता। अगर आप परफॉर्म नहीं करोगी तो बाहर कर दिये जाए। और कोई दूसरा आपकी जगह लेगा। आईपियल का यही माहौल है और इसी वजह से यह दुनिया की सबसे बहतरीन T20 लीग है। इस खबर में फिलाल इतना अमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ।